बिस्मिल्लायरमानी रहीम, असलाम लेकूम आज हम प्यास का लच्छा पकोडा बनाएंगे जिसके सारे लच्छे अलग रहेंगे तो उसको बनाने के लिए मैं कुछ टिप्स और ट्रिक्स शेर करूँगी आप इसको फॉलो करेंगे तो आपके पकोड़े भी देखिये बिल्कुल लच्छेदार बन कर तयार होगे तो इसके लिए वीडियो को एट दद देखे और इसमें धट से पकोड़े बनाएं बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही लच्छेदार बनेंगे तो सबसे पहले हमने यहां पे तीन से चार मीडियम साइज की प्यास लेना है और प्यास को कट कर लेना है बारिक बारिक और इसे छोरी से ही काटना है इसको ग्रेट वगेरा नहीं करना है थोड़ी सी मोटी ही काटना है तो फिर अब हातों से इसे इसके सारे लच्चों को बादर टीस्पून हल्दी पाउडर है वर्ण टीस्पून नमक है वर्ण टीस्पून है सॉंफ पांसे चे हरी मीश है हरी मीश टेस के अकॉर्डिंग कम यह जादा भी कर सकते हैं और बारी कटा वहरा धनिया दो टेबल इस्पून इन सारे चीज़ को एक मताम अच्छे से मिक् करेंगे आदा कब बेसन और आदा कब चावल काटा यह दिखिए चावल काटा डालने से बहुत ही क्रिस्पी बनता है तो आप चावल काटा ज़रू डाले अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते जाना इसमें हम एक टेबल इस्पून पानी डालेंगे बस एक टेबल इस्पून डालेंगे और फिर से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर थोड़ी तेर बाद नमिसमें टेबल स्पून पाणी और डालेंगे कॉ कि मैं परहें तकरीबबन उसमें दो पानी डालें जाएगा ते ज्यादा पानी 2 टेबल स्पून पानी डालतभाई डालने马ा भाई है है हमारा डो जैसा तो यह बिल्कुल रेडियो फ्राय करने के लिए बस हमें सिंप्ली से उठाते जाना है और गरम तेल में डालते जाना है देखिए इस तरह से तो गोल या फिटिक्की वगेरा का शेप नहीं देना है बस इसको ऐसे ही उठा के डालते जाना है तेल में दूसी साइट हम कडाई में तेल गरम करेंगे तेल को अच्छे से गरम होने देंगे और एक एक करके पकोड़े इसमें एड़ कर देंगे सारे पकोड़े एक करने के बाद हम इसे तीन से चार मिन तक बिल्कुल भी हात नहीं लगाएंगे और तीन से चार मिन बाद देखिए यह सुनेरे कलर के हो गए हैं गोल्डन कलर के तो अब हम इसकी साइट को चेंज करेंगे और दूसरी तरफ से भी इसे गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राय कर लेंगे यह देखिए दोनों तरफ से बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है और यह बहुत ही जबदस से बहुत ही यमी और लच्छेदार हमारे प्यास के पकोड़े बनकर तयार हैं इसे हम बस प्लेट में निकाल लेंगे और इस तरह से बाकी के सारे पकोड़े भी प्राय कर लेंगे अमीद करती हूं कि पकोड़ों की यह रेसिपी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेर कीजिए चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज ब्लेट बगए सब्सक्राइब के मज़ जाएं और मुझे अपनी दूआ में आद रखे तैंक्यू अलाफीज इससे आप अपनी पसंद की चट्मी या फिर किसी भी सौस के साथ इंजॉय करें यह बहुत ही टेस्टी लगता है यह पकोड़ा